हाई फ्रेंट्स वोलकाम टू स्टार्टेक आज की वीडियो की टॉपिक है आप कैसे एक अच्छा फोन बाय कर सकते हो तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमरे चैनल को सब्सक्राइब क्योंकि हम ऐसे ही बहुत सारे वीडियो आप लोग के लिए लेखे आएंगे तो बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों अच्छा फोन वाय करने के लिए बहुत सारा गाइडलाइन होता है लेकिन मैं आपसे में में पॉंट की बार में बात करूं तो पहले आप डिसेट करो आपको किस टाइप का फोन चाहिए यानि अच्छा कैमरा चाहिए या फिर गेम्स खेलने के लिए चाहिए या फिर अच्छी बैटरी चाहिए तो आप पहले डिसाइट करो आपको किस टाइब का फोन चाहिए तो हम इसी में में पॉइंट की बारे में बात करने वाले हैं तो एक नंबर पर आता है डिस आज काल तो चेंज का फोनाना बंध हो गया है बेस है शिक्स पंट फाइब से शेवे निच्ट है तो आपको कौन सा चाहिए आपके लिए कौन से स्क्रीन से आपके लिए बेस्ट है अगर आप बड़े फोन पे इंप्रेस होते हो तो आपको स्क्रीन से पक्राइब अर् chi lilies द गलाना बंद कर दिया है और वो लोग ध्यांदर है बड़े स्क्रीन साइज के अपर उनकी ऐसाजरा मताई है जही शहीं एक दो स्क्रीन जादा है तो जो भी छोड़े स्क्रीन सेज पसंद पर सबक्राइब स्मीदिन नहीं होई ûtसकी हो cahe aft 15 तो आपको फोन में से पहले देखना चाहिए उस पोन में कौन सा प्रोसेशर है गेमेस के लिए फोन अलग होते हैं ऐसा नहीं कि फोन ले लेले के लिए फून तो फून होता है वैसा Вас भी गेमस खेलने के लिए फून अलग होता है वरना तो एक लाक ऑर भछ दरट साइज के फॉन में डिर्टेस नहीं होता तो फोन लेने से पहले अगर आप एक गेमिंग फोन ढूंड रहे हो तो उसमें प्रोसेसर कौन सा है उस पे ध्यान दीजी यह है बैटरी आप पहले यह माइंड में रखो कि आपके पास जो फोन है उस फोन में बैटरी कितनी इमेज की है और वो बैकाप कितनी दे तक देता है अगर आप नॉर्माल यूजर हो तो ठीक है 4000 इमेज की बैटरी आपके लिए कभी है लेकिन अगर आप हेवी यूजर हो आप फोन पे गेम खिलते हो अगर आप उसको यूज जादा करते हो तो उस फोन में कम से कम 5000 इमेज की बैटरी जरूर होनी चाहिए तो दोस्तो नमबर फोर है कैमेरा अगर आप ज़्यादा फोटोस क्लिक करते हो अगर आपको ज़्यादा फोटोस क्लिक करना बहुत ज़्यादा पसंद है तो ये पार्ट पे ध्यान देना अब बहुत सारे कमपनी क्लेम करता है इस फोन में 64 में विसल कैमेरा है इस फोन में बहले ही दो मेग एपिसल या फिर आठ पांज मेग एपिसल की कैमरा दो लेकिन अब उसमें आप्टिमाइज अच्छे से करो ताकि रोगों को पसंद आए लेकिन अनबोक्सिंग के वब वीडियो जरूर कर लेना अगर आप अफलाइन लेते हो मतलब किसी भी दुकान में लेने के लिए जाते हो तो यह फोन के बारे में बोल रहे हो और दुकांदार आपको अलग फोन दिखा रहा है तो आपको दुकांदार को बोलना है कि मुझे सि यही पुल चाहिए अगर उस दुकान पर नहीं है तो आप दुसरे दुकान पर जाएए अगर वहां पर भी नहीं है तो आप दो से तीन दिन या फिर एक हफ्ते तक वेट कर लिजे क्योंकि आप उस फोन को एक से दो साल तक यूज करने वाले हो तो सोच समज़कर फोन कीजिए और फ्रेंस और फैमिली के साथ सेयर कीजिए ताकि वह भी दुखांदारों के बात में मात आये और एक आच्छा फोन बाई कर सके तो दोस्तों आज के विडियो में इतना ही मिनते हैं अगली विडियो पर तब तक के लिए बाई